हेलो फ्रेंड्स, मैं विनायक तिंगलू आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel smart learning Vinayak Tinglu में। मेरी जो आज की वीडियो रहेगी वो रहेगी कि आप जब भी किसी को व्हाट्सएप से या किसी भी सोशल मीडिया के थ्रू किसी को कोई इमेज भेज देते हैं, चाहे वो डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन हो, आपके ऑफिस का कोई पेपर हो या कोई भी चीज़ जो आपको अर्जेंटली किसी को भेजनी पड़ती है, आप सेंड कर देते हैं और जल्दबाजी में कभी उसके ऊपर एक ब्लैक शेड आ जाती है। तो मोस्टली केसेस में क्या होता है, वो ब्लैक शेड जो होती है वो किसी न किसी चीज़ की शेडो होती है, चाहे वो आपके स्मार्टफोन की हो, चाहे आपकी अपनी हो या किसी भी आइटम की जो आपके आसपास पड़ा होगा, तो उसकी शेड आ जाती है, जिसकी वजह से जब को जब आपको उसका प्रिंट निकालना होता है डॉक्यूमेंट का तो वो साफ़ नहीं निकलता है। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, तो मेरी वीडियो आज उसी टॉपिक पर है। चलिए अपनी आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। पर शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको मेरी बनाई वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें और साथ ही साथ में वीडियो को पूरा देखें, नहीं तो आपको समझने में दिक्कत आ सकती है। तो चलिए अपनी आज की वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैं एक इमेज को ले लूँगा जो कि मैं ऑलरेडी ले चुका हूँ। जैसे कि आप ये देख पा रहे होंगे, मैं इसकी पहले एक कॉपी और बना लेता हूँ, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अब मैं इसको ओपन कर लेता हूँ आपके सामने। तो मेरी ये इमेज आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखेगी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ मैं इसको और परफेक्ट बनाऊँ। जैसे कि आप देखते हो ऊपर से इसकी ब्लैक शेड यहाँ पे आ रही है, मैं थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूँ आपको कुछ यहाँ पे। ये देखिए, ये जो एरिया आपको दिख रहा है ये भी ठीक नहीं है, और कोशिश करेंगे इसको और साफ़ करने की ताकि ये और भी अच्छा लगे। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसके दो तरीके हैं। ऐसे तो तरीके बहुत सारे हैं, आप थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की मदद से बहुत कुछ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको अपने स्मार्टफोन में बताया था कि CamScanner के जाने के बाद मैं वी फ्लैट का यूज़ करता हूँ, जिस पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखी है तो उसको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन से उस वीडियो को देख सकते हैं कि अगर आपको स्मार्टफोन से कभी किसी को कोई डॉक्यूमेंट भेजना होगा या किसी भी चीज़ की पिक लेनी होगी, तो पहली बात तो वो बिल्कुल क्लियर कैसे आएगी कि ऐसा लगे कि नहीं यार ये बहुत ही हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट क्लिक है। और साथ ही साथ में अगर आप उस इमेज को आपने पीडीएफ में कन्वर्ट करना है आप वो भी कर सकते हैं। और अगर आपके पास पाँच छः क्लिक्स लिए हैं आपने और आप उसको एक ही फाइल बनाना चाहते हैं, मैं पीडीएफ की बात कर रहा हूँ, तो आप उन फाइव इमेजेस को एक ही पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी हम बात करेंगे आप अपने लैपटॉप या पीसी से कैसे कर सकते हैं। तो आपके पास माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की तरफ से दो चीज़ें इनबिल्ड होती हैं। एक चीज़ इनबिल्ड होती है, एक आपको कंपलसरी है डालना। वो क्या है, एक तो हो गया आपका जो अगर आप न्यू वर्जन के ये ऑपरेटिंग सिस्टम चला रहे हैं तो उसमें आपको एडिट विद फोटोज़ का ही ऑप्शन मिलेगा। एक पावर पॉइंट का ऑप्शन आता था आपके पास, अगर ओल्डर वर्जन है 2010 हो, ये विंडो 2010 होगा या 7 होगा उसमें मिल जाएगा। 11 में आपको ये नहीं मिलेगी फैसिलिटी। तो आप यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये मेरे सामने खुल चुका है। अब मैं यहाँ से एडजस्टमेंट कर सकता हूँ इसकी, जैसे मुझे कितना वाइट चाहिए, जैसे मैं इसको यहाँ ड्राई करके ले जाऊँगा और यहाँ से भी कुछ इस तरीके से जैसा कलर मुझे चाहिए होगा मैं ले सकता हूँ। क्लियरिटी बढ़ानी होगी तो मैं यहाँ से बढ़ा सकता हूँ, जैसा आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे इसका कलर थोड़ा फेड हो गया तो मैं इसको थोड़ा यहाँ ले जाता हूँ, जैसा आप देख पा रहे होंगे। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं जैसा भी आपको चाहिए होगा, पर मैं इस तरीके को नहीं लेता हूँ। मैं कुछ जो तरीका मैं लेता हूँ मैं आपके साथ वो शेयर करूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे अलग-अलग पैटर्न में आपको शेड्स मिल जाएंगी, जिसकी मदद से आप इसको जिस तरीके में रखना चाहे अगर रख सकते हैं। पर मैं जो तरीका आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही बेटर होने वाला है और आपको पसंद भी आएगा। वो जो मैंने आपको कहा कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने एक इनबिल्ट सॉफ्टवेयर रखा है, वो यही है जो मैंने आपको दिखाया। और दूसरा कंपलसरी है आपके पीसी या लैपटॉप पे होना, वो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। तो ऑफिस में आप क्या करेंगे, मैं सिंपली इस पिक को ले लूँगा, इसको कॉपी कर दूंगा। मैंने कंट्रोल सी का यूज़ किया, यहाँ पे एक न्यू वर्ड डॉक्यूमेंट को ओपन कर लूँगा। नाम देने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली इसको ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा डॉक्यूमेंट मेरे सामने ओपन होकर आ चुका है। साइज़ में इसका थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, जैसा आप देख पा रहे होंगे। अब मैं सिंपली कंट्रोल we करूँगा तो मेरी ये इमेज इस पर आ चुकी है। अब इसकी सेटिंग मैं बाद में करूँगा इमेज के हिसाब से। अब मैं सिंपली इसको सिलेक्ट करूँगा। आप यहाँ देखेंगे पिक्चर फॉर्मेट मेरे सामने आ चुका है। मैं सिंपली इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ से मैं सबसे पहले इसको क्रॉप कर लेता हूँ जितना मुझे क्रॉप करना है। जैसे मुझे ब्लैक एरिया नहीं चाहिए तो मैं सिंपली इसको यहाँ से ड्रैग करके नीचे ले आऊँगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और बॉटम से भी मैं इसको ड्रैग करके ऊपर ले आऊँगा कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। अब मैं सिंपली बाहर जाके इसको कहीं पे भी क्लिक कर दूंगा तो वो पोर्शन कट के आ जाएगा, जैसा आप यहाँ देख पा रहे होंगे। तो इसको और थोड़ा क्रॉप कर लेते हैं, हमें इसकी भी ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए कि मुझे यहाँ से ज़रूरत है ये, तो मैं इसको यहाँ क्रॉप कर दूंगा, सिंपली यहाँ काट दूंगा। अब ये कट के मेरे सामने इतना आ चुका है। अब मैं इस इमेज को सिलेक्ट फिर से करूँगा, पिक्चर फॉर्मेट पे फिर जाऊँगा। अब आपको यहाँ पे कुछ बैक रिमूव बैकग्राउंड या करेक्शंस या कलर, आर्टिस्टिक इफेक्ट्स, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ऐसे ऑप्शंस मिल रहे हैं। तो मैं सिंपली करेक्शंस में जाऊँगा, आपको कुछ यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट मिल रहे हैं। जैसे कि मैं इसको लूँगा तो बहुत ही ज़्यादा वाइट हो जाएगा। तो आप यहाँ से इस इमेज को क्लियर कर सकते हैं अपने हिसाब से जैसा आपको चाहिए होगा। जैसे कि मुझे जहाँ तक ये चाहिए, या ऑप्शंस में जा सकते हैं आप यहाँ से सिंपली, और यहाँ से आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। आपको कितनी ब्राइटनेस, कितना कंट्रास्ट चाहिए। जैसे कि मैं चाहता हूँ इसकी ब्राइटनेस जो है थोड़ी कम हो जाए, कुछ इतनी, और साथ में कंट्रास्ट को भी मैं थोड़ा बढ़ा देता हूँ। जैसे कि आपने ये देख लिया, एक तो मैंने इसकी देखिए ब्राइटनेस भी बढ़ा दी, कंट्रास्ट को भी थोड़ा एडजस्ट कर दिया, जिसकी वजह से कुछ ऐसा दिख रहा है। और सिंपली मैं इसको यहाँ पे क्लोज कर दूंगा। अब मेरी पिक कुछ इस तरीके से आ रही है। अब मैं सिंपली इसको ड्रैग करके पूरे इस पेज पे लाने के लिए क्या करूँगा, मैं इसकी यहाँ से सिलेक्शन करूँगा, बॉटम से भी सेम यही करूँगा। इस इमेज को रैप टेक्स्ट में इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर दूंगा, ड्रैग करके इसको बिल्कुल कॉर्नर पे यहाँ ले आऊँगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और सिंपली अब इसको यहाँ से ड्रैग करके नीचे ले आऊँगा, जितना भी मुझे ये चाहिए होगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब सिंपली ये तो मेरे सामने बनकर आ चुके हैं। अब मैं इसको एम एस वर्ड में तो नहीं रखूँगा, तो इसके लिए मैं इसको सेव एज पे जाऊँगा, जिसके लिए मैं शॉर्टकट की एफ ट्वेल्व का यूज़ करूँगा। एफ ट्वेल्व का यूज़ करने के बाद मेरे को यहाँ पे पूछेगा कि सेव एज टाइप किस टाइप में करना चाहते हैं। मैं पी डी एफ करना चाहूँगा तो वो भी कर सकता हूँ, या अगर मुझे और कोई फॉर्मेट चाहिए तो मैं वो भी रख सकता हूँ। मैं पी डी एफ ले लेता हूँ, सिंपली इसको यहाँ पे नाम दे देता हूँ, कुछ भी दे दीजिएगा। अब मैं दे देता हूँ S L V T, S L V T, और सिंपली इसको कर देता हूँ सेव। तो ये उसी लोकेशन में सेव होगा जहाँ पे इसकी कॉपी ऑलरेडी पड़ी हुई है, और जब ये ओपन होगा तो आपके सामने आ जाएगा कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप अभी देखेंगे, कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो ये आपकी इमेज को बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आपके सामने साफ करके ले आता है। जैसा कि अब मैं आपको दोनों का फ़र्क दिखा देता हूँ, उस इमेज का और इस इमेज में कितना फ़र्क है। मैं इसको एक साइड ड्रैग करके साइड में ले आता हूँ और इसको क्लोज़ कर देता हूँ, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अब मैं एक इमेज को, उस इमेज को ओपन करके आपके सामने ले आता हूँ ताकि आप दोनों में फ़र्क देख पाएंगे। देखिए फाइल यहाँ पे सेव हो चुकी है एस एल वी टी नाम से। अब मैं इसको ड्रैग करके थोड़ा आपके सामने इधर ले आता हूँ और इसको यहाँ पे ले आता हूँ। तो आप दोनों का फ़र्क देख सकते हैं, इसकी ब्राइटनेस कंट्रास्ट में और इसमें कितना फ़र्क है। देखिए इसको भी बड़ा कर देता हूँ और इसको भी बड़ा कर देता हूँ, तो आपको दोनों का फ़र्क बहुत ही आसानी से नज़र आ रहा होगा। तो I hope आपको मेरी ये बनाई हुई वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। Thanks for watching the video.